हेलो एवरीवन, मैं अमित वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Carbo Chemistry क्लासेस में। तो कंटिन्यू करते हैं आज की class.
Hello everyone, welcome back to the Carbo Chemistry classes. तो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे PGT Chemistry लेक्चर सीरीज में, जहां पे हम लोग सॉल्व कर रहे थे फाइव प्रॉब्लम्स पर वीडियो। तो ये जो आज की हम प्रॉब्लम्स लेकर आए हैं ये हमारे UP- PGT 2016 में पूछी गई थी। तो टोटल फाइव प्रॉब्लम्स हैं। तो जो पहली प्रॉब्लम है ये हमारे इस एग्जाम में पूछी गई थी और बहुत ही अच्छी प्रॉब्लम थी। तो जो फर्स्ट प्रॉब्लम है, और ये इस लेक्चर सीरीज का क्वेश्चन नंबर क्या होगा, एट होगा। ये हमारे आठवीं प्रॉब्लम है। तो देखिए ये जो पहली क्वेश्चन है बहुत ही अच्छी है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो अगर हम बात करें तो इसके अगर हम थोड़ी बेसिक्स की बात करें तो देखिए ये हमारा एक एल्कीन दिया हुआ है, क्या एक एल्कीन टाइप का न्यूक्लियस दिया हुआ है, साथ में क्या दिया हुआ है, आयोडीन दिया हुआ है, और उसने मान लीजिए एक प्रोडक्ट पी पूछा है। ये हमारा सिंपल एक बेसिक क्वेश्चन है कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमें सबको पता है कि जब हम कभी भी एल्कीन की रिएक्शन, मान लीजिए कभी भी कोई भी एल्कीन की रिएक्शन हम किसी भी हैलोजन से रिएक्ट कराते हैं, जैसे कि आयोडीन या ब्रोमीन, तब क्या होता है हमारा ब्रोमीन का या आयोडीन का यहां पे क्या हो जाता है, कॉम्प्लेक्स बन जाता है, और साथ में हमारा एक आयोडीन माइनस निकल जाता है। ये क्या बनता है, एक आयोडोनियम आयन बनता है। क्या बनता है, आयोडीनियम आयन। अगर ये ब्रोमीन है तब क्या बनेगा, R C H double bond C H two हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रोमीन, और ये प्लस और साथ में ब्रोमीन माइनस, ये हमारा ब्रोमोनियम आयन बनता है। ये ज़्यादा सुना होगा आप लोगों ने, क्योंकि हम लोग ब्रोमोनियम आयन के बारे में ज़्यादा पढ़ते हैं जब हम एल्कीन का ब्रोमिनेशन करते हैं। तो ये एक सिंपल एक it is an example of halogenation of alkene हम बोल सकते हैं क्या, हैलोजिनेशन ऑफ एल्कीन का है एक एग्जाम्पल है, या हम ब्रोमिनेशन ऑफ एल्कीन बोल सकते हैं, या यहाँ पे हम इसको आइडोनाइजेशन ऑफ ऑफ एल्कीन हम बोल सकते हैं। तो अगर हम बात करें तो ये रिएक्शन कैसे प्रोसीड होती है, तो आइए हम इस मॉलिक्यूल पे इसको हम अप्लीकेबल करते हैं। सिंपल तरीका क्या है, आयोडीन ले लीजिए, ठीक, एक आयोडीन को क्या कर दीजिए, प्लस कर दीजिए, एक को क्या करिए, माइनस कर दीजिए, एक आयोडीन को यहाँ पे लगा दीजिए। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये पाई इलेक्ट्रॉन है, ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये इसके साथ क्या बना लेता है, कॉम्प्लेक्स बना लेता है, जिसका नाम क्या होता है, आयोडोनियम आयन। और ये हमारा एक आयोडीन माइनस निकल जाएगा जो एक्ट करेगा हमारा एक न्यूक्लियोफाइल की तरह। किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह। तो देखिए ये एक सिंपल हमारा एक एग्जाम्पल हुआ। तो आइए हम इसको सॉल्व करते हैं, अपने मॉलिक्यूल में हम इसको कैसे लगाते हैं। ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो हमें करना क्या है, पहले इस मॉलिक्यूल को क्या करें, हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक, हमने यहाँ पे आपको आयोडीन लिखा, साथ में हमने इस आई टू से आई टू को ओपन करके लिख लिया कि ये मान लीजिए माइनस है, ये आपका प्लस है। तो जो प्लस वाला है ये देखिए, ये हमारा क्या होगा, एक इलेक्ट्रोफाइल, ठीक, ये हमारा एक्ट करेगा एज ए न्यूक्लियोफाइल। तो पता है हमारा जो पाई इलेक्ट्रॉन होता है ये एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होती है, हमको सबको पता है कि जो ये पाई इलेक्ट्रॉन होता है ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है। तो क्या करेगा, इलेक्ट्रोफाइल इस बॉन्ड के ऊपर अटैक करेगा। कैसे अटैक करेगा आइए देखते हैं। अभी मैं आपको सब बेसिक बता चुका हूँ कि क्वेश्चन कहाँ से है, घबराना नहीं है, बहुत बड़ा एग्जाम्पल देख के डर ना जाना, ठीक। देखिए आयोडीन ने यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बना लिया और ये पॉजिटिव चार्ज रहेगा क्योंकि देखो इसने इलेक्ट्रॉन इसको दिए तो बॉन्ड बन गया, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया और फिर यहाँ पे इसने इलेक्ट्रॉन दिए तो इसलिए प्लस चार्ज, और साथ में हमारा एक आयोडीन माइनस यहाँ से निकल गया, ठीक। अब देखो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे रोल क्या है, देखो अब क्या होगा, ये जो हमारा न्यूक्लियोफाइल है आयोडीन, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये हमारा एक आयोडीन इस पाई बॉन्ड पे क्या करेगा, अटैक करेगा। इस पाई बॉन्ड पे अटैक करेगा। हमको पता है पाई बॉन्ड कैसे होते हैं, पाई बॉन्ड कैसे होते हैं हमारे मोबाइल होते हैं, इसमें जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इजीली मूव कर जाते हैं। तो देखिए ध्यान से देखिए, ये वाला यहाँ पे अटैक करेगा तो ये कैसे बनेगा, अभी हम पूरा एक साथ नहीं बना रहे हैं। देखिए आयोडीन यहाँ पे ये प्लस हो जाएगा, प्लस चार्ज, ये वाला आयोडीन इस कार्बन पे अटैक किया। अगर हम नंबरिंग की बात करें तो ये नंबर वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, तो वन टू थ्री फोर हमेशा नंबरिंग करेंगे, नहीं तो आयोडीन की पोजीशन क्या हो सकती है आपकी, थोड़ी डिफरेंस हो सकती है। फोर, ये हमने फाइव दिया, ये सिक्स दिया, ये सेवन दिया और ये एट दिया, फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक। अब इस फाइव कार्बन पे क्या जाएगा, हमारा एक निगेटिव चार्ज परसिस्ट कर रहा होगा, यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा होगा। फिर क्या करना है, ये निगेटिव चार्ज सबको पता है, ये एक न्यूक्लियोफाइल होता है, ये न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पे अटैक करेगा पहले कार्बन पे, और आयोडीन माइनस हमारा इस तरफ आ जाएगा। तो देखिए फाइव और वन के बीच में क्या बनेगा, बॉन्ड बनेगा, और रिंग कितने मेंबर बनेगी, वन टू थ्री फोर फाइव, इधर भी फाइव मेंबर, इधर भी वन टू थ्री फोर फाइव, दोनों तरफ फाइव मेंबर रिंग बनेगी। देखिए तो हमने फाइव मेंबर रिंग बना लिया, ठीक। वन और फाइव के बीच में बॉन्ड बनना है, तो ये फॉर्म बॉन्ड कौन सा होगा, वन और फाइव। वन से देखिए कौन सा अटैच है, वन से कौन सा अटैच है, दूसरा, फिर कौन सा अटैच है, तीसरा, और चौथा, चौथे पे क्या लगा हुआ है, एक आयोडीन, ये पांचवा इससे जुड़ गया। फिर पांचवा किससे अटैच है, सिक्स से, ये सेवन से और ये एट से। तो देखिए जो यहाँ पे बॉन्ड अटैच हो रहा था और जो हमारा ये एट नंबर कार्बन है, ये एट नंबर कार्बन है, इसके पास क्या है, एक आयोडीन है। तो देखिए ये स्ट्रक्चर बना। अब इसमें हम आपको मैच करेंगे तो ये भी हमारा गलत, ये भी गलत, हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ये होगा। तो ये सिंपल एक हमारा ब्रोमीन, ब्रोमिनेशन या आयोडोनाइजेशन टाइप का हमारा क्या है, एक एग्जाम्पल हुआ, जो कि बहुत ही इजी था, बस आपको पाई कोऑर्डिनेट कराना था। यहाँ पे देखिए ये कुछ एनजीपी टाइप का नेबरिंग ग्रुप पार्टिसिपेशन टाइप का भी हो रहा है, क्योंकि देखिए ये, ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है इस रिएक्शन को क्या कर रहा है, इनहेंस कर रहा है, ये iodine minus as a nucleophile attack कर रहा है। तो the correct option is our compound option C. बहुत ही इजी प्रॉब्लम था। तो अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। ओके गाइज, देखिए जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है बहुत ही अच्छी प्रॉब्लम है, आइए इसको हम सॉल्व करते हैं। ठीक है, ये देखिए ये जो क्वेश्चन आया हुआ है, ये दिया गया है कि एक आपका एल्कीन दे दिया गया है। क्या दे दिया गया है, एक एल्कीन दे दिया गया है, और एल्कीन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है, molecular formula C nine H eighteen है। ये आपका, हम इसका क्या करते हैं, जब ओजोनोलिसिस करते हैं, ओजोनोलिसिस का मतलब ओ थ्री की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं, और यहाँ पे इसको ओजोनोलिसिस लिख लीजिए, कोई कंडीशन मेंशन नहीं की, इसका मतलब आपका सिंपल ओजोनोलिसिस है। ओजोनोलिसिस कराते हैं तो एक कंपाउंड बनता है ए प्लस एक बनता है बी। मान लीजिए ए का नाम क्या दे दिया है इन्होंने, two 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 dimethyl, two two dimethyl propanal, propanal plus इसका नाम क्या दे दिया गया है, टू ब्यूटेनोन। क्या दे दिया गया है, टू ब्यूटेनोन। ठीक है, एक एल्कीन दे दिया है। अब क्या है, हमें क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, तो आइए उसकी बात करते हैं थोड़ा, हम आपको कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। जो भी एल्कीन दी गई है, पता है एल्कीन का फार्मूला क्या होता है, सी एन एच टू एन। पहले नंबर ऑफ डबल बॉन्ड देखना है, तो सी नाइन एच टू गुणे नाइन, यानी ये आपकी एक एल्कीन आपके मॉलिक्यूल दे दी। इस एल्कीन के फार्मूले को ये क्या कर रहा है, वैलिड कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पे एक ही डबल बॉन्ड हमारे मॉलिक्यूल में एग्जिस्ट कर रहा होगा। ठीक, अब देखो अब क्या है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो आपको मैं कभी भी बता दूं, जब ओजोनोलिसिस करते हैं, हम यहाँ पे मैकेनिज्म में नहीं जाके आपको ट्रिक बताते हैं, ट्रिक के आधार पे आपको प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है। देखिए आपको जो ओजोनोलिसिस जब कभी भी पूछा जाए, कभी भी ओजोनोलिसिस पूछा जाए तो ट्रिक के आधार पे क्या करना है, एक इस डबल बॉन्ड को क्या करिए, क्लिप करिए, एक ऑक्सीजन इस तरफ लगाइए, एक ऑक्सीजन इस तरफ लगाइए, तो क्या हो जाएगा, कैसे क्लिप करेगा, आर सी H O plus C H two double bond O. ये हमारे कुछ इस तरह के प्रोडक्ट हमारे बन जाते हैं। ठीक है, तो ओजोनोलिसिस में क्या करना है, कोई भी डबल बॉन्ड दिया होगा उसके अक्रॉस आपको एक ऑक्सीजन इस कार्बन को देना है, एक ऑक्सीजन इस कार्बन को देना है। देखिए ओजोन की प्रेजेंस में रिएक्शन हो रही है, यहाँ पे ट्रिक के आधार पे है। तो ये क्या है, ओजोन की प्रेजेंस में आपका बॉन्ड का क्या क्या हो रहा है, क्लीवेज हो रहा है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ओजोनोलिसिस बोलते हैं। हम यहाँ मैकेनिज्म पे नहीं जा, जा रहे हैं कि मोलो ओजोनाइट कैसे बनता है, ठीक है, उस तरह के मैकेनिज्म पे हम नहीं जा रहे हैं। तो अब क्या करना है, अब हमें ये देखना है कि इसको हमारे मॉलिक्यूल पे अप्लीकेबल करना है और ये कैसे हमारे मॉलिक्यूल को बनेगा। ठीक, देखो पहले हमें जो प्रोडक्ट बने हैं उनके स्ट्रक्चर्स हमें लिखने पड़ेंगे, उनके स्ट्रक्चर्स हमारे क्या है। देखिए ये क्या है, two two dimethyl propanal. Propanal का मतलब तीन कार्बन होंगे एक चैन में, ठीक। प्रोपेनल एल्डिहाइड है तो इसलिए अल लगा है, एल्डिहाइड हमारा क्या होगा, फंक्शनल ग्रुप। तो ये नंबर वन, ये नंबर टू, ये नंबर थ्री। तो टू टू पे कितने लगे हैं, कितने डाईमिथाइल लगे हैं, दो। तो टू पे आपके दो डाईमिथाइल लगे हैं और तीसरा तो हमारा बैलेंस सेटिस्फाइड करने के लिए हो जाएगा। हमारा स्ट्रक्चर हमारे इस प्रोडक्ट का क्या होगा, ये होगा। और टू ब्यूटेनोन तो बहुत आसान है, ब्यूटेनोन है तो कितने कार्बन, चार कार्बन, दूसरे पे कीटोन लगा है तो टू ब्यूटेनोन, ये हमारा क्या है, टू ब्यूटेनोन। ठीक, अब हमें इसमें से देखना है कि ये सारी स्टार्टिंग्स कौन सी होंगी और हमारा करेक्ट आंसर हमारा क्या है, क्या हम इनका ओजोनोलिसिस करेंगे तो क्या ये बनेंगे। तो आइए बात करते हैं ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर हम आपके पहले से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सभी में क्या है, हेक्सीन है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ कार्बन चैन कितनी होगी, सिक्स कार्बन की, one two three four five six, ठीक, सिक्स कार्बन। कहाँ पे लगा है, थ्री पे हेक्सीन लगा हुआ है, यानी थ्री पे क्या लगा हुआ है, डबल बॉन्ड। तो ये वन टू थ्री, ठीक, ये हमारा फोर, ये हमारा कार्बन नंबर फाइव, ये कार्बन नंबर सिक्स। अब ध्यान से देखिए यहां पे क्या किया है इन्होंने, टू टू पोजीशन पे ट्राईमिथाइल और एक फोर्थ पोजीशन पे, एक टू पोजीशन पे क्या लगा दिया है, मिथाइल, एक टू पोजीशन पे और ट्राई मिथाइल लगा हुआ है, ठीक, और एक कहां लगा हुआ है, फोर पे, और आपका सी एच टू पे, और ये आपका सी एच थ्री पे, और ये हमारा बैलेंस इसको हम क्या करेंगे, सेटिस्फाइड कर लेंगे। और देखिए अब एक बैलेंस, एक एच हमारा यहाँ पे होगा। अब मैंने आपको बताया एक स्ट्रक्चर हमारा ये बन गया। एक स्ट्रक्चर हमें क्या बनाना है, चलिए पहले हेक्सीन ही लिखना है, ठीक, हेक्सीन। अब हमें बॉन्ड कहाँ पे लगाना है, फोर्थ पोजीशन पे, तो ये हमारी फोर्थ पोजीशन, 1 2 3 4 5 6। ठीक, अब क्या करना है, हमें देखना है कि टू टू पोजीशन पे क्या लगाना है, टू पोजीशन पे हमारा ट्राईमिथाइल, ठीक, टू पोजीशन पे ट्राईमिथाइल, और थ्री पे भी हमारा क्या लगाना है, एक मिथाइल ग्रुप लगाना है। ठीक, ओके। अब देखो ये हमारा 1 2 3 4 5 6, ठीक, इसकी हम ओजोनोलिसिस करेंगे तो क्या बनेगा, ओके। अब क्या करना है, अब हमें देखना है कि तीसरे वाले को देखें तो देखिए ये टू हेक्सीन है, क्या दे दिया है, टू हेक्सीन दे दिया है। टू हेक्सीन का मतलब यहाँ पे डबल बॉन्ड, और 2 3 4 पे एक टू पोजीशन पे, एक थ्री पोजीशन पे, एक फोर पोजीशन पे क्या लगा देने हैं, मिथाइल लगा देने हैं। ठीक, ये आपका सी एच थ्री, ये आपका सी एच टू, ये सी एच टू, ये एच, और यहाँ पे हमारी वैलेंसी सेटिस्फाइड है। ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो गया, ये हमारा बी और ये हमारा ए। देखिए नंबर ऑफ कार्बन काउंट करते चलिए, नहीं गलत हो जाएगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, गिन लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, सब जगह आपके 9 आ रहे हैं, और एच भी आपके क्या होने चाहिए, 18 ही होने चाहिए। देखिए 3 3 6 1 2 3 4 5 15 16 2 18, ये इस तरह का आपका बन गया। अब देखो फिर हम ऑप्शन डी लिखने जा रहे हैं, ऑप्शन डी का भी हम बाद में लिखेंगे। अब इस चलिए मान लीजिए हम इसकी ओजोनोलिसिस पहले कर लेते हैं। इसकी ओजोनोलिसिस किया, मैंने आपको ट्रिक बताया कि एक ऑक्सीजन इस तरफ दीजिए, एक ऑक्सीजन इस तरफ दे दीजिए, तो हमारा जो रिजल्टेंट प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, देखिए सी एच थ्री सी ओ, ठीक, ये फिर C H three C H C H two C H three, और साथ में हमारा एक C H three C O C H three बनेगा। देखिए यही तो बनेगा, C H three C O C H C H three C H two C H three, इस तरह का बना। तो इसका हम आईयूपैक देखते हैं कि हमारे प्रोडक्ट से मैच कर रहा है, तो आइए बात करते हैं। देखिए 1 2 3, ये प्रोब तो है लेकिन ये देखिए दूसरे पोजीशन पे क्या लगा हुआ है, कीटोन लगा हुआ है, इसलिए टू प्रोपेनोन। देखिए हमारे ऑप्शन में कहीं भी प्रोपेनोन नहीं दिया हुआ है, यानी टू प्रोपेनोन नहीं दिया है, यानी जो हमारा ये ऑप्शन है ये हमारा ऑप्शन क्या है, एक गलत ऑप्शन है। ठीक है, गलत कैसे, और चेक करने के लिए इसको चेक कर लीजिए, वन टू थ्री फोर फाइव, इसमें पांच कार्बन आ गए, ये पेंटेनोन, पेंटेनोन हमारे मॉलिक्यूल में नहीं बनना है, यानी हमारा C option is our wrong answer. ठीक, सी आंसर क्या है हमारा, एक रॉन्ग आंसर है। हम सी ऑप्शन गलत हो गया तो हम किसको चेक करते हैं, आइए हम इस मॉलिक्यूल को चेक करते हैं। अब इस मॉलिक्यूल को जब हम चेक करते हैं तो आइए हम क्या करते हैं, इसकी ओजोनोलिसिस करते हैं। यहां से क्या किया हमने, ऑक्सीजन दे दिया, यहां से भी क्या कर दिया हमने, ऑक्सीजन दे दिया। जब हमने इसको ऑक्सीजन दिया तो ये क्या बना, C H three C H O. ठीक, फिर साथ में क्या हुआ, यहां पे देखिए, यहां पे क्या है, यहां पे एक H है, ये एल्डिहाइड बनेगा। ठीक, कितने नंबर कार्बन बनेगी, वन टू थ्री फोर, फिर आपका एक दो तीन, एक दो तीन, ये हमारा सी एच थ्री, यहाँ पे क्या है सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री और ये भी सी एच थ्री, ये एच। तो ये क्या हमारा स्टार्टिंग है या क्या हमारे प्रोडक्ट है? देखिए इसका नाम क्या है, एथेनल, एथेनल, दो कार्बन है तो एथेनल। ये देखिए कितने हैं, वन टू थ्री, ये भी क्या है, प्रोपेनल, ये चार कार्बन है तो ये क्या बनेगा, एक ब्यूटेनल जैसा बनना है। जब ये ब्यूटेनल जैसा बनना है तो इसका मतलब हमारा ये भी ऑप्शन सही नहीं है, तो हमारा बी ऑप्शन और सी ऑप्शन हमारा क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। अब देखिए आइए बात करते हैं हम इस एग्जाम्पल की। तो अब हमें क्या करना है, इसको हमें क्या करना है, यहां से ब्रेक डाउन करना है। यहां पे एक ऑक्सीजन लगाना है, एक ऑक्सीजन यहां पे लगाना है। तो देखिए अगर हम इसकी बात करें तो ये हमारा ब्रेक डाउन होगा तो C H three C H two, देखिए C H three C H two, ये क्या हो जाएगा, सी ओ और सी एच थ्री बनेगा। ठीक, और साथ में क्या बनेगा, यहां पे एच सी ओ, ठीक, एच सी ओ, फिर यहां पे हमारा सी एच थ्री रहेगा और हमारा यहां पे सी एच थ्री रहेगा और ये ऑलरेडी सी एच थ्री हमारे मॉलिक्यूल में एग्जिस्ट कर रहा था। तो आइए हम इसकी इसका नामांकन करें। एक दो तीन चार, चार कार्बन है तो ब्यूटेन, ब्यूट, और ओन है तो क्या, ब्यूटेनोन। कौन से पोजीशन पे है, टू पे, तो ये टू ब्यूटेनोन का क्या है एग्जाम्पल। हमारा मॉलिक्यूल कुछ बी बन गया, हमारा ये क्या बन गया, ये हमारा बी बन गया। अब क्या करना है, अब हम इसकी बात करें तो इसका नाम देखिए, नंबरिंग क्या करना है, वन टू थ्री, सबसे लंबी कार्बन चेन तीन कार्बन की। तो देखिए टू पे क्या लगा है, टू टू पे क्या लगे हुए हैं, दो डाई मिथाइल लगे हुए हैं, दो डाई मिथाइल लगे हुए हैं, और साथ में कार्बन चेन कितने की है, तीन की, तो प्रोप, ठीक, फंक्शनल ग्रुप क्या है, एल्डिहाइड, तो propanal, two two dimethyl propanal. तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन था, करेक्ट ऑप्शन था वो हमारा एक A option is our correct option. अगर हम इसको जाएंगे डी को, तो इसमें भी टू हेक्सीन है, टू हेक्सीन होने की वजह से, जैसे मैंने आपको यहाँ पे नहीं सॉल्व करवाया है, इसलिए नहीं सॉल्व करवाया है क्योंकि टू हेक्सीन में भी आपका प्रोडक्ट ये वाला नहीं बनेगा, कोई भी हेक्सीन में आएगा ही नहीं टू हेक्सीन में, क्यों, वहां पे हमेशा दो कार्बन की चेन बनेगी, दो का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो उसको आप लोग क्या करिएगा, अपने मन से कर लीजिएगा, बाकी आपका आंसर आपका आ गया। कभी भी ओजोनोलिसिस का क्वेश्चन आए, बस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड को क्या करिए, दोनों तरफ से ब्रेक करिए, एक ऑक्सीजन इसको दे दीजिए, एक इसको दे दीजिए, आपका तुरंत सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये आईयूपैक के आधार पे था, तो आपको आईयूपैक का अच्छा नॉलेज होना चाहिए आपके PGT Chemistry एग्जाम के लिए, ठीक है। तो अब मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। ठीक है, देखो जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है ये हमारे Iodoform test में पूछा गया है। Iodoform test में पूछा गया है कि ये हमारे जो चार कंपाउंड दिए गए हैं इनमें से कौन सा कंपाउंड है जो कि एक Iodoform test देगा, यानी आयोडोफॉर्म पॉजिटिव देगा। तो देखिए जो ये Iodoform test है या आयोडोफॉर्म जो रिएक्शन आपकी होती है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट PGT Chemistry के लिए है। 2016 में आयोडोफॉर्म से आपके टू या थ्री क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए थे। तो आज हम इसके दो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो देखिए जो ये हमारा Iodoform test होता है ये कौन सा क्या होता है, तो Iodoform test मैं आपको बता दूं is given by compound having R C O C H three group, मतलब कौन सा ग्रुप होना चाहिए, must have C O C H three group. क्या होना चाहिए, must have C O C H three group. ऐसे कंपाउंड जिनके पास आपका C O C H three group क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए, वो जब हमारे आयोडीन और NaOH से जब ट्रीट करेंगे, ये हमारे इसके रीजेंट्स होते हैं Iodoform test में, तब ये क्या बना लेते हैं, एक आयोडोफॉर्म बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, आयोडोफॉर्म बना लेते हैं। जब ये आयोडोफॉर्म बना लेते हैं तो इसी को क्या बोलते हैं, पॉजिटिव टेस्ट देते हैं, वो आयोडोफॉर्म रिएक्शन देते हैं। तो आपको इतना याद रखना है कि पॉजिटिव Iodoform test क्या होता है। लेकिन हमारे देखिए यहाँ मॉलिक्यूल में सारे एल्कोहल्स दे दिए गए हैं, तो इसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो एक पॉइंट ये हो गया कि compound having C O C H three group. लेकिन अगर हम बात करें तो जो हमारा ये आयोडीन की प्रेजेंस में जो हमारे एल्कोहल्स होते हैं, क्या होते हैं, एल्कोहल्स, ये क्या हो जाते हैं, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, एल्कोहल्स ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। तो क्या होगा, जो हमारा एल्कोहल, ये वाला एल्कोहल होगा, देखिए ध्यान से, ऐसा एल्कोहल, ऐसा एल्कोहल मतलब क्या, सेकेंडरी अल्कोहल होगा। ये देखिए ये सेकेंडरी अल्कोहल है, लेकिन साथ में क्या होना चाहिए, बगल में सी एच थ्री होना चाहिए। और जब ये ऐसे अल्कोहल होते हैं तो ये इंटरनली ऑक्सीडाइज होके क्या बना लेते हैं, मैं मैकेनिज्म पे नहीं जा रहा हूं। जब ये ऑक्सीडाइज होंगे तो ये एच, ये एच हमारा यहां से निकल जाएगा, इंटरनली ऑक्सीडाइज हो जाएंगे और क्या बना लेंगे, सी ओ सी एच थ्री बना लेंगे। जब ये सी ओ सी एच थ्री बना लेंगे तो वो क्या देंगे, एक पॉजिटिव टेस्ट देंगे, यानी वो पॉजिटिव Iodoform test हमारे मॉलिक्यूल्स देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, हमारे कंपाउंड्स जिनके पास क्या हो, सी ओ सी एच थ्री ग्रुप, वो हमारे Iodoform test देंगे, या जिनके पास क्या हो, एक सेकेंडरी अल्कोहल हो, लेकिन सेकेंडरी अल्कोहल हमारा कैसा होना चाहिए, उसके पास एक सी एच थ्री जरूर होना चाहिए। अल्कोहल वही देगा जिसके पास इस तरह का फंक्शनल ग्रुप हो। मतलब देखिए सेकेंडरी अल्कोहल, यहाँ मान लीजिए आर अटैच है, ये आर अटैच है, तो ये क्या होगा, देखिए ये सेकेंडरी अल्कोहल ही है, लेकिन साथ में क्या है, सी एच थ्री होना चाहिए। सेकेंडरी अल्कोहल तो बहुत सारे हो जाएंगे, बस आपको क्या करना है, ऐसा अल्कोहल देखना है, या सिंपल क्या करिए, उसको ऑक्सीडाइज करके सबको देख लीजिए कौन सा बनेगा। तो आइए इसके बाद हम उस पर अप्लीकेबल करते हैं। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, बहुत लेकिन एग्जाम में पूछी जाती है। तो आइए हम बात करते हैं, देखिए इसको कैसे करना है, तो आइए बात करते हैं। अभी तो मान लीजिए हम पहचान लिया कि देखिए ये प्राइमरी अल्कोहल है, रिएक्शन नहीं देगा। ये भी देखिए प्राइमरी अल्कोहल, ये भी रिएक्शन नहीं देगा, तो ये भी नहीं देगा, ये भी नहीं देगा, ठीक। अब जब ये भी नहीं है तो ये देखिए ये सेकेंडरी अल्कोहल है, ये क्या है, ये सेकेंडरी है, लेकिन अगल बगल में क्या लगे हुए हैं, सी सिक्स एच फाइव, यानी ये भी नहीं देगा। इसकी बात करें तो देखिए इसके पास देखिए ये वाला ग्रुप, ये सेकेंडरी अल्कोहल तो है, सेकेंडरी अल्कोहल तो है, लेकिन साथ में क्या पे है, देखिए मैंने आपको बोला था सी एच थ्री होना चाहिए। Secondary alcohol must have C H three group. जब सी एच थ्री ग्रुप होगा तभी वो आपको पॉजिटिव Iodoform test देगा, यानी करेक्ट ऑप्शन हमारा बी है। तो आइए अब इसको हम ऑक्सीडाइज करके भी देख लेते हैं कि कैसे होगा। चलिए हम मान लीजिए इसको ऑक्सीडाइज करेंगे, सबको ऑक्सीडाइज करेंगे हम आयोडीन की प्रेजेंस में, इसको भी ऑक्सीडाइज करेंगे, इसको भी आयोडीन की प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज करेंगे और हम इसको भी करेंगे, ठीक। जब इसको ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या बनाएगा, C six H five C O C six H five.
जब ये ऑक्सीडाइज होगा तो क्या बनाएगा, C six H five C H two C O C H three, ये बन गया। ये जब ऑक्सीडाइज होगा तो C six H five C H two C H two ये सी एच ओ, देखिए ठीक। ये जब ऑक्सीडाइज होगा तो क्या बनाएगा, C six H five C H three और सी एच ओ। मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको ये बताया कि जब कभी भी ऑक्सीडाइज करके देखेंगे तो क्या होना चाहिए, ये वाला फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, और ये वाले ये भी नहीं देगा, एल्डिहाइड है, ये भी क्या है, ये तो देगा ही नहीं, ये भी एल्डिहाइड है, ये भी नहीं देगा, यानी करेक्ट ही देगा। तो आपके पास ऑप्शंस हैं, आप अल्कोहल को देख के कर सकते हैं या अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करके देख सकते हैं। मैं बता दूं, आप अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करके देखेंगे तो आपकी गलतियां बहुत ही माइनर मिस्टेक्स होंगी। अगर आप अल्कोहल देखेंगे तो कभी-कभी अल्कोहल जल्दी में आपका क्या हो सकता है, गलत हो सकता है। तो मेरी मानिए उसको ऑक्सीडाइज करके देख लीजिए। टोटल मॉलिक्यूल लिखने की जरूरत नहीं, बस उसी फंक्शनल ग्रुप को ऑक्सीडाइज कर लीजिए, सीओ बना लीजिए, जिसमें सी ओ सी एच थ्री आ जाए वो आपका मॉलिक्यूल पॉजिटिव Iodoform test देगा। तो इसी की हम एक नेक्स्ट प्रॉब्लम करेंगे जो कि आयोडोफॉर्म पे बेस्ड होगी, जो कि 2016 में पूछी गई। आइए उसको करते हैं। ओके गाइज, देखो जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है बहुत ही अच्छी प्रॉब्लम है, आइए हम इसकी बात करते हैं। तो देखिए इसमें ये बोला गया है कि आपका एक कंपाउंड ए दे दिया गया। पहले क्वेश्चंस को हम लोग जरूर लिखते हैं। जब ए है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला इन्होंने बताया कि C five H eight O two है, क्या है, सी फाइव एच ओ टू, ठीक है। जब इसको हम रिड्यूस करते हैं, क्या करते हैं, जब इसको हम रिड्यूस करते हैं तब क्या बनाता है, पेंटेन बनाता है, ठीक है, बनाते बनाने रहे तो। और जब इसको हम रिएक्ट कराते हैं किससे, एन एच टू ओ एस से, तो ये एक डाई ऑक्साइम बनाता है। क्या बनाता है, डाई ऑक्साइम बनाता है। और फिर जब और ये देता है positive iodoform test, iodoform test and Tollens test, Tollens test, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं। तो अभी तक हमने जो पढ़ा है कि हमने अभी तक आपको आयोडोफॉर्म के बारे में हम बता चुके हैं, ठीक। तो आयोडोफॉर्म की बात करते हैं। तो Iodoform test कौन से कंपाउंड देते हैं, जिनके पास क्या होना चाहिए, अभी बताया आपको सी ओ सी एच थ्री ग्रुप। क्या होना चाहिए, C O C H three group. तो देखिए इसमें किसके पास C O C H three group नहीं है, इसका मतलब वो ऑप्शन होगा ही नहीं। तो देखिए इसके पास C O C H three group है, ये हो सकता है, ठीक। इसके पास भी C O C H three group है, ये भी हो सकता है। इसके पास देखिए C H two C H O, C H two C H O, यानी ये ऑप्शन हमारा यहीं पे एलिमिनेट हो गया। एक नॉलेज के आधार पे एक ऑप्शन आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, यानी ये नहीं होगा। ये हो सकता है क्योंकि इसके पास देखिए C H three C O group ये है, ठीक। अब क्या करना है, अब जो हमारा एक टॉलेंस टेस्ट होता है, एक एक करके करते हैं। जो हमारा टॉलेंस टेस्ट होता है आप वही करिएगा जो आपको पहले पता हो। Tollens test given by aldehyde, क्या गिवन बाय एल्डिहाइड्स, जिनके पास क्या होना चाहिए, आर सी एच ओ ग्रुप हमारा होना चाहिए। क्या होना चाहिए, आर सी एच ओ ग्रुप। ठीक, ध्यान से देखो, इसके पास कोई भी एल्डिहाइड ग्रुप नहीं है, यानी ये भी ऑप्शन हमारा क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। ठीक, और इसको भी ध्यान से देखिए, ये भी क्या है, इसके पास भी कोई एल्डिहाइड नहीं है, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। तो करेक्ट आंसर तो हमारा ये आ गया, करेक्ट आंसर हमारा ये आ गया, इस पे जाने की बात ही नहीं हुई। लेकिन उसको हम आपको बताते हैं क्या होता है, जब हम कभी भी एल्डिहाइड या कीटोन, जब हम कभी भी एल्डिहाइड या कीटोन को जब हम हाइड्रोक्सिल एमीन से रिएक्शन कराते हैं, या एच हो या आर हो, ये ओ है, जब कभी भी हम हाइड्रोक्सिल एमीन से रिएक्शन कराते हैं तो वो क्या बनाता है, यहाँ से माइनस एच टू ओ निकलता है, R C O N O H, ये एच भी हो सकता है, ये आर, इसको बोलते हैं ऑक्साइम। ठीक, अगर एच ले लोगे तो एल्डिहाइड, आर ले लोगे तो कीटोन। तो ध्यान से देखिए, ये यहां से, ये इससे ऑक्साइम बना लेगा, ये इसका भी ऑक्साइम बना लेगा, दोनों तरफ से ये ऑक्साइम बना लेगा। तो जब ऑक्साइम बनाएगा तो इसका मतलब वो ये ऑक्साइम बना रहा है। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन आपका ये हो गया। फिर क्या करना है, इसको जब रिड्यूस करेंगे, देखिए ध्यान से, इसी को जब रिड्यूस करेंगे, रिड्यूस करने का मतलब क्या है, देखिए अब इसको जब हम रिड्यूस करेंगे तो ये सी एच थ्री हो जाएगा। रिड्यूस करने का मतलब क्या है, इस ऑक्सीजन को क्या करना है, रिमूव करना है, तो ये सी एच टू हो जाएगा। ठीक, फिर आपका C H two, C H two और सी एच थ्री। ठीक, इस तरह का मॉलिक्यूल जब आपका बनेगा तो ध्यान से देखिए, ये आपका एक पेंटेन हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा ये है, चार, ये दो, अगर आपको ये दो आ रहे थे तो आपका आंसर तो तुरंत आ गया था, इस पे जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन आपको चारों ऑप्शन पे सब कुछ अप्लाई करना होता है, क्योंकि हमारा कोई ऑप्शन गलत ना हो। तो आइए मूव करते हैं आज के वीडियो की लास्ट प्रॉब्लम। ओके गाइस, देखिए जो लास्ट प्रॉब्लम है बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है और ये भी आपकी बहुत ही पेटेंट रिएक्शन है आपके पीजीटी एग्जाम्स के लिए। तो आइए बात करते हैं। इन्होंने आपको क्या किया है, एक मॉलिक्यूल दे दिया गया है जिसका नाम है three four five tri bromo aniline. हमको पता है कि एनिलीन क्या होता है, ऐसा बेंजीन जिसके ऊपर क्या लगा हो, एक एन एच टू ग्रुप लगा हो। ठीक, फिर ये वन पोजीशन, ये टू पोजीशन, ये थ्री, ये फोर, ये वन टू थ्री फोर फाइव। तो थ्री पे क्या लगा है देखिए, एक ब्रोमो, फिर क्या लगा है एक फोर्थ पे लगा हुआ है और एक आपका ये लगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है ये आपके एग्जाम के लिए। जब हम ये ले लेते हैं, फिर उन्होंने बोला जब इसका हम क्या करते हैं, डाइजोटाइजेशन करते हैं। क्या करते हैं, डाइजो डाइजोटाइजेशन जब करते हैं, जब इसका हम डाइजोटाइजेशन करते हैं तो क्या होता है, डाइजोटाइजेशन सबको पता है किसमें होता है, sodium nitrite plus NaNO2 plus HCl में करते हैं। जब इसका हम डाइजोटाइजेशन करते हैं तो हमको पता है एक मॉलिक्यूल क्या बनता है, N2Cl। उसकी मैकेनिज्म पे नहीं जाना है, N2 plus और Cl minus बनता है और ब्रोमीन आपके मॉलिक्यूल ऐसे ही इसमें अटैच रहेंगे। ठीक, ये अटैच है। अब क्या होगा, ये हमारा आपका डाइजोटाइज्ड प्रोडक्ट हो गया। क्या हो गया, डाइजोटाइज्ड प्रोडक्ट। फिर क्या किया, इसके ऊपर उन्होंने एक कोई फास्फोरस का क्या कर दिया है, एक एसिड डाल दिया है। ये क्या है आपका, एक एसिड है। जब हम इसके ऊपर एसिड डाल देते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जांपल है, जब कभी भी डाइजोनियम साल्ट के ऊपर एसिड डाल देते हैं तो यहाँ से माइनस एन टू निकल जाता है, ठीक है, और ये आपका माइनस सी एल माइनस निकल जाएगा, और यहाँ यहाँ का जो H प्लस है, ये जो एसिड है, ये यहाँ पे सीधे अटैक हो जाएगा, यानी इसका रिडक्शन हो जाएगा। यानी पूरा पूरा हटा दीजिए, यहाँ पे सिंपल H लगा दीजिए। जब आप यहाँ पे H लगा देंगे तो आपका एक प्रोडक्ट आपका क्या बन जाएगा, कुछ ऐसा बन जाएगा। ये एक डाइजोटाइजेशन की एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो क्या करना है, देखिए कभी कभी इसके ऊपर सैंडमेयर रिएक्शन लगा के दे देता है, इसके ऊपर कभी गाटरमैन रिएक्शन लगा के दे देता है। इस बार इसने क्या किया, यहाँ पे एसिड डाल दिया या यहाँ पे कोई एक एथेनॉल डाल देता, तब भी रिएक्शन आपके मॉलिक्यूल की यही होती। देखो सैंडमेयर रिएक्शन बहुत कॉमन रिएक्शन है, वो सब लोग कर लेते हैं, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल था। तो क्या था, अब क्या करना है, ये हमारा एक प्रोडक्ट बन गया, ये हमारा एक फाइनल प्रोडक्ट बन गया। क्या बन गया, फाइनल पीडीटी यानी प्रोडक्ट बन गया। तो इसका नाम क्या है, देखिए अब एच से तो कोई मतलब नहीं है, तो फंक्शनल ग्रुप क्या हो गया, वन टू थ्री। तो इसका जो नाम है वन टू थ्री ट्राइब्रोमो बेंजीन दे दिया गया है। तो ये आपका one two three tribromo benzene, the correct option is our C. ये तो होगा ही नहीं, ये थ्री फोर फाइव ट्राई ब्रोमो, कुछ लोग क्या करेंगे इसका एच देख के यहाँ से थ्री फोर फाइव ब्रोमो, नहीं, अब, अब आपका मेन फंक्शनल ग्रुप NH2 हट गया है, तो अब आपके जिसकी नंबरिंग जो स्टार्ट होगी वो वन टू थ्री से स्टार्ट होगी, यानी हेलोजन्स को प्रायोरिटी देंगे, तो ये भी ऑप्शन कट गया। टू फोर सिक्स तो बिल्कुल भी नहीं बनता। इसमें और इसमें लोगों को बहुत सारा कंफ्यूजन होने वाला था। कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज थे कि ट्राई ब्रोमो नाइट्रोबेंजीन, क्यों? क्योंकि गलती लोग क्या करते हैं, जो NaNO2 होता है, देखिए भैया जो NaNO2 होता है यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल क्या बनाता है, NO2 प्लस, तो लोग क्या करेंगे उसको भी थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि HCl से रिएक्ट करके हमारा NO2 प्लस एक आपका इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कर सकता है, तो वो भी आपका ऑप्शन गलत हो गया। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जांपल था। और डाइजोटाइजेशन रिएक्शन तो PGT Chemistry की बहुत ही पेटेंट रिएक्शन है। तो आज की वीडियो में हमारी फाइव प्रॉब्लम्स हो गई, फिर हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे जहां पे टोटल हम फाइव प्रॉब्लम्स सॉल्व करेंगे। Okay, take care and good bye.